आमिर खान करोड़ों भारतीयों की भावनाओं को ठेंगा दिखा रहे हैं, उन्हें चिढ़ा रहे हैं, ऐसा कहना है RSS के मुखपत्र पांचजन्य का। उन्होंने कहा है कि आमिर खान इस देश में रहते हैं, भारत में रहते हैं, अपने आप को सेक्युलर कहते हैं और जाकर टर्की में उन लोगों से मुलाकात करते हैं, उसके प्रशासन से, फर्स्ट लेडी से, जो लोग भारत विरोधी हैं, बार-बार जाकर भारत के विरोध में बात करते हैं और आमिर खान जाकर के उनसे दोस्ती निभा रहे हैं, उनके देश में जाकर शूटिंग कर रहे हैं। क्या कहा है उन्होंने, मैं आपको बताती हूँ। RSS ने कहा पांचजन्य में, वो उनका मुखपत्र है, कि टर्की जाकर पूरे भारतवासियों की भावनाओं को चिढ़ाया है, ठेंगा दिखाया है। आमिर खान अपनी अगली फिल्म लाल सिंह चड्ढा की शूटिंग करने तुर्की गए थे, टर्की, टर्की गए थे और यही आमिर खान इजराइल के पीएम नेतन्याहू से मिलने से उन्होंने इनकार कर दिया, जो हमारे देश के हितैषी हैं, हमारे देश के साथ खड़े होते हैं। उन्होंने लिखा कि वो खुद को, वो ज़रूरत पड़ने पर वो क्या दिखाना चाहते हैं, क्या है, इसे समझने की ज़रूरत है, ऐसा RSS का मुखपत्र कहता है। वो कहते हैं एक तरफ वो खुद को सेक्युलर कहते हैं और दूसरी तरफ जो इजराइल के प्राइम मिनिस्टर हैं, जब वो देश में आते हैं तो उनसे मिलने से मना कर देते हैं। कश्मीर के मुद्दे पर पाकिस्तान का समर्थन करता है टर्की। जी हाँ, यूएन में पाकिस्तान के खिलाफ मुद्दा उठाया था टर्की ने, टर्की के प्रेसिडेंट ने ये मुद्दा उठाया था और उसके बावजूद और भी बहुत सारे आरोप है टर्की पे कि वो हमारे देश विरोधी जो एक्टिविटीज़ होती हैं, गतिविधियां होती हैं, उनको फिनेंस करता है। मगर आमिर खान उनसे जाकर मिले, जबकि बेंजामिन नेतन्याहू जो इजराइल के प्राइम मिनिस्टर हैं, जो हमारे देश के प्रधानमंत्री के दोस्त हैं, अच्छे गुड, गुड बुक्स में हमारे देश की साथ अच्छे रिश्ते हैं, उनसे मिलने वो नहीं गए, उस कार्यक्रम में शरीक नहीं हुए थे, जिसके बाद उन पर बहुत सवाल उठे थे। और अब 370 को हटाने के बाद जब टर्की ने पाकिस्तान के साथ भारत का विरोध किया था, पाकिस्तान विरोध करा था, पाकिस्तान के साथ जा खड़ा हुआ था और विरोध किया, तो टर्की भारत के विरोध में पाकिस्तान की सब गतिविधियों का समर्थन करता है, इंडिया का नहीं करता। तो 15 अगस्त की रात को टर्की की फर्स्ट लेडी यानी एर्दोगन की वाइफ एमिन एर्दोगन ने ट्विटर पर कई तस्वीरें शेयर की थी और इसमें इस्तांबुल में वो आमिर खान के साथ बात करती नजर आई थी। तो ये कहीं ना कहीं ये मुद्दा देश से जूझ चुका है, लेकिन अब RSS ने इसको मुद्दा बनाया है, बड़ा बनाया है। तमाम भारतीयों के भावनाओं से खेल रहे हैं आमिर खान, ऐसा कहना है उनका। आप क्या मानते हैं इस बारे में ज़रूर बताएं। बने रहे हमारे साथ, लगातार खबरों का सिलसिला जारी है।